हेलो व्यूअर्स, कैसे हो आप सब। आज हम जानेंगे टाटा के सफलता की कहानी और जानेंगे कि कैसे कपास मिल से शुरू हुई टाटा कंपनी आज बनी है ग्लोबल कंपनी। टाटा आज नाम नहीं एक ब्रांड है जो समय के साथ भरोसे पर तैयार हुआ है। टाटा आज के समय देश के लिए एक बेंचमार्क है जिसने विदेशों में अपनी पहचान बनाई है। लैंड रोवर और जैगुआर जैसी कंपनी टाटा के द्वारा चलाई जाती हैं। हाल ही में टाटा ने I P L से वीवो को हटाकर खुद की जगह बनाई है। टाटा ग्रुप की नींव जमशेदजी टाटा ने रखी थी। यह वही टाटा है जिनके नाम पर झारखंड में जमशेदपुर इंडस्ट्रियल सिटी है। जमशेदपुर में कई फैक्ट्रियां हैं जिसमें टाटा की आयरन एंड स्टील फैक्ट्री भी शामिल है। जमशेदजी टाटा का जन्म अठारह सौ उनतालीस में हुआ था और शुरुआती शिक्षा के बाद बॉम्बे के एल्फिस्टोन कॉलेज से अठारह सौ अट्ठावन में उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। कहा जाता है कि बचपन से उनका रुझान व्यापार को विकसित करने पर था और इसी कारण कॉलेज से निकलते ही वह अपने पिता की व्यापार फार्म में शामिल हो गए। जमशेदजी टाटा ने ब्रिटिश इंडिया के अंतर्गत चीन के साथ हो रहे ट्रेड को बढ़ाने का प्रयास किया, किंतु जब अमेरिकन गृह युद्ध हुआ तो ब्रिटिश कंपनियों को मिलने वाली कपास की आपूर्ति होने लगी। इसका फायदा भारतीय कपास उत्पादन को मिला। बॉम्बे कपास बाजार में कपास की मांग अधिक हो गई। जमशेदजी टाटा अपने पिता के साथ एशियाटिक बैंकिंग कॉरपोरेशन में शामिल हुए। अठारह सौ सत्तर में जमशेदजी टाटा ने इक्कीस हजार रुपए के साथ एक व्यापारिक कंपनी स्थापित की और बॉम्बे और नागपुर में कपास मिल को स्थापित किया। यहीं से टाटा की शुरुआत हुई जो पूरी दुनिया में पहचान बनाने वाला था। कहा जाता है कि जमशेदजी टाटा के चार सपने थे: आयरन और स्टील की कंपनी खड़ी करना, देश का एक भव्य होटल बनाना, एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट लगाना, देश में विश्व स्तरीय शिक्षा संस्थान बनाना। जमशेदजी टाटा ने अपने जीवन के दौरान ही उन्नीस सौ तीन में कोलाबा के ताज होटल को शुरू किया। यह भारत का पहला होटल था जिसमें बिजली थी। जमशेदजी टाटा की मृत्यु के बाद उन्नीस सौ चार में उनके बड़े बेटे दोराबजी टाटा को कंपनी का चेयरमैन बनाया गया। इन्होंने अपने पिता के सपने को पूरा करते हुए उन्नीस सौ सात में Tata iron and steel company की स्थापना की। इस कंपनी की स्थापना से भारत में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की स्थापना हुई। यह क्षेत्र भारत के अन्य इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए सहायक के रूप में उभरा। टाटा द्वारा उत्पादित स्टील से कई बड़े बड़े संस्थानों के लिए रॉ मटेरियल की मांग को पूरा किया गया। टाटा ने दुनिया की ओर देखते हुए अपना पहला विदेशी कार्यालय लंदन में शुरू किया। कंपनी ने जमशेदजी के दूसरे गोल को देखते हुए उन्नीस सौ दस में टाटा पावर की स्थापना की, जो उन्नीस सौ दस में वेस्टर्न इंडिया का पहला हाइड्रो पावर प्लांट बना। इसके अगले ही साल इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की स्थापना की गई। दोराबजी टाटा के बाद जे आर डी टाटा इस ग्रुप के चेयरमैन बने। इनके दौर में टाटा ग्रुप ने बड़ा विस्तार देखा। दोराबजी टाटा जब चेयरमैन थे उस समय टाटा ग्रुप में चौदह उद्यम संस्थाएं थीं, जिसकी कुल संपत्ति एक सौ आठ मिलियन डॉलर थी। उन्नीस सौ अठासी तक यह संख्या पचानवे तक पहुंच गई, जिसकी कुल संपत्ति पाँच billion डॉलर से ज़्यादा हो गई थी। उन्नीस सौ बावन में जे आर डी टाटा ने टाटा एयर सर्विसेज को शुरू किया, जिसे उन्नीस सौ सतहत्तर में भारत सरकार द्वारा अधिग्रहित कर लिया गया। उन्नीस सौ सतहत्तर तक जे आर डी टाटा इसके चेयरमैन रहे। उन्नीस सौ पैंतालीस में टाटा मोटर्स को बनाया गया। इसकी शुरुआत रेलवे लोकोमोटिव बनाने के लिए की गई, जिसने उन्नीस सौ चौवन से बाजार के लिए कमर्शियल सर्विसेज देने भी शुरू कर दिया। उन्नीस सौ अड़सठ में टाटा कंसल्टेंसी सर्विस को शुरू किया गया। उन्नीस सौ इक्यानवे से टाटा के लिए नया दौर आया, जहां इंडियन इकोनॉमी को तरल बनाने के प्रयास किए जा रहे थे, तो देश में नई आर्थिक नीति को अपनाया जा रहा था। इस समय देश में एल पी जी रिफॉर्म लाए गए और टाटा ग्रुप के चेयरमैन रतन टाटा को बनाया गया।
TATA पहले से ही दुनिया में पहचान बना चुका था, किंतु रतन टाटा ने टाटा ग्रुप को दुनिया में जाने माने प्लेयर्स में शामिल कराया। रतन टाटा की चेयरमैनशिप के दौरान टाटा ने दो हज़ार में जैगुआर और लैंड रोवर जैसी कंपनियों का अधिग्रहण किया। टाटा ग्रुप ने देश के विकास में निरंतर भागीदारी दी है। देश के सबसे बड़े एक्सचेंज एन एस ई और बी एस ई के सॉफ्टवेयर टी सी एस द्वारा बनाए गए हैं। आर बी आई और एस बी आई के कोर बैंकिंग सिस्टम भी टी सी एस के द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं। इसके अलावा सेबी का सिस्टम भी टाटा के द्वारा बनाया गया है। टाटा द्वारा बनाया गया सॉफ्टवेयर सिस्टम सिलिकॉन वैली से सिंगापुर तक एक सौ अस्सी मिली सेकंड में डाटा को ट्रांसफर करता है। टाटा का नेटवर्क दुनिया में फैला है। टाटा स्टील उन्नीस सौ तीस से हमारे देश की सत्तर फीसदी स्टील की पूर्ति करता है। कोलकाता के हावड़ा ब्रिज में पचासी परसेंट से अधिक स्टील टाटा जमशेदपुर प्लांट से लेकर लगाया गया है। देश जब दुनिया के आयात पर निर्भर था, उस समय टाटा ने कृषि से लेकर रेलवे, मोटर गाड़ियों तक अपने व्यवसाय को फैलाया। आज टाटा की विशालता का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि बोइंग और एयरबस के हर मॉडल में टाटा स्टील का उपयोग होता है। टाटा भारत के इकोनॉमी के रूप में रीढ़ की हड्डी है और टाटा ने दुनिया की इकोनॉमी को भी कनेक्ट कर रखा है। गाइस, यही थी टाटा ग्रुप की सफलता की कहानी। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो and hit the like button.